स्वागत है। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, देखिए यहाँ पे लाल बटन है सब्सक्राइब का, दबा दीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नए वीडियो की सूचना मिलती रहे। हमने काफ़ी अच्छे वीडियोस बनाए हैं, आप देखिए और जो स्टॉक पसंद आए उनको आप ख़रीद भी सकते हैं और बुरे स्टॉक से दूर भी रखिए। हमने कुछ स्टॉक से आपको दूरी बनाए रखने के लिए भी कहा है, जिनके फाइनेंशियल ट्रेंड, जिनका मैनेजमेंट, जिन पे बहुत कर्जा है, ऐसी कंपनियों को अपना लें और अपने पैसे को बचाएं। आइए आगे बढ़ते हैं। अगेन मैं फिर एक अच्छे स्टॉक को लेके आया हूँ, उसके बारे में एनालिसिस की है, मैंने काफ़ी पढ़ा उसके प्रोडक्ट के बारे में, पहले भी उसके बारे में एक वीडियो बना चुका हूँ। तो होता क्या है कि समय समय पर कभी-कभी, जैसे कि पहले जो मेरे सब्सक्राइबर्स थे कम थे, अभी ज़्यादा हैं, तो जो आने वाले नए फ्रेशर्स लोग हैं वो पुराने वीडियोस नहीं देख पाते इत्तेफाक से, तो उनको आगाह करने के लिए, उनको अच्छे स्टॉक्स में बताने के लिए मैं वीडियोस फिर से रिपीट कर रहा हूँ। और अच्छी कंपनी है, सब लोग अपने पोर्टफोलियो में उसको जगह दें। पूरा वीडियो देखने के बाद आइए पढ़ते हैं। देखिए मैं आ चुका हूँ vip industries की वेबसाइट पे और एक नज़र मारेंगे हम लोग ब्रांड्स पे कि कैसे हैं। vip industries से कौन नहीं परिचित है। आपके आसपास, आपके चाहे आप छोटे कस्बे में रह रहे हो चाहे आप बड़े शहर में रह रहे हो, इनकी शॉप्स होती हैं, इनके शोरूम्स होते हैं और अच्छे अच्छे ब्रांड्स हैं। आ, ये देखिए वरुण धवन साहब ने इनके brand ambassador Alia Bhatt, Aristocrat, Alpha, etcetera etcetera. चलिए आगे बढ़ते हैं, हम उसके फंडामेंटल देख लेते हैं। vip industries limited 12 अप्रैल 2019 ग्यारह बज के उनसठ मिनट, करीब 12 बजने वाले हैं और बीएसई पे इसका भाव चल रहा है चार सौ उनहत्तर रुपये, फोर सिक्सटी नाइन, और चार रुपये अस्सी पैसे की आज गिरावट पे है। 52 वीक लो बनाया था इसने 365 का और हाई 647 का, तो हाई से अभी काफ़ी नीचे है और लो से काफ़ी ऊपर है, तो मतलब बीच में ही अभी झूल रहा है। और यहाँ पे हम आ चुके हैं, देखिए मार्केट कैप है 6,673 करोड़ की, ईपीएस है दस रुपये ग्यारह पैसे के हिसाब से, पी 46.71 और इंडस्ट्री पी है 30.50, तो इंडस्ट्री पी से थोड़ी ज़्यादा पी है इसकी। और book value 33.40, price to book है 14.1514, और फेस वैल्यू 2 की है और डिलीवरेबल है 32.56% के आसपास और डिविडेंड पेइंग स्टॉक है। अभी रिजल्ट्स भी आने वाले हैं मार्च सभी कंपनियों के क्वार्टर के, मार्च 19 के। और यहाँ पे देखिए, पहले मैं बैलेंस शीट पे चलता हूँ, कर्जा देख लेते हैं। तो कर्जा के नाम पे यहाँ पे अभी भी ज़ीरो है। तो फिर से मैं एक बात कहना चाहूँगा, एक और कंपनी के बारे में कहा था कि इनका इतना बड़ा इंफ्रा, वो इतना बड़ा व्यापार है, एक्सपेंशन है, बड़े-बड़े शहरों में इनके शोरूम्स हैं और इतने एम्प्लॉय होते हैं, उसके बावजूद भी इनके पास कोई कर्जा नहीं है, तो ये एक अच्छी चीज़ मानी जाती है, मैं भी इसे अच्छा कहता हूँ। मार्च 18 में जो तीन सौ बासठ करोड़ की नेट सेल्स थी, ये स्टैंड अलोन के मैं रिजल्ट्स पढ़ रहा हूँ।
जून 18 में 517 की होगी और सितंबर 18 में फिर से अगेन ये 401 की हो गई और दिसंबर 18 में 430 करोड़ की नेट सेल्स। और नेट प्रॉफिट में देखिए यहाँ पे जहाँ मार्च 18 में 32 करोड़ की थी और जून 18 में हो गई उनसठ करोड़ के आसपास और सितंबर 18 में के क्वार्टर में हो गई 31 करोड़ के आसपास और दिसंबर 18 में नेट प्रॉफिट 19 करोड़ जो कि डाउन साइड है। तो इसलिए अभी ये स्टॉक में आगे पीछे झूल रही है और उस हिसाब से रिजल्ट्स भी हैं, उस हिसाब से इसका प्रीमियम। लेकिन, लेकिन एक अच्छी बात यह है कि हम क्यों शॉर्ट टाइम के बारे में सोचते हैं कि चलो एक क्वार्टर में के प्रॉफिट में अच्छा नहीं आया, एक क्वार्टर के नेट सेल्स अच्छी नहीं आए, एक क्वार्टर के रिजल्ट्स अच्छे नहीं आए फाइनेंशियल, तो इस पर ध्यान देना नहीं चाहिए। डेट फ्री कंपनी है, ज़बरदस्त कंपनी है, इसके प्रोडक्ट्स घर घर में यूज़ होते हैं, चाहे अरिस्टोक्रेट ले ले, चाहे अल्फ़ा, चाहे वीआईपी के, चाहे कितने अच्छे अच्छे बैग्स हैं, शादी में, समारोह में, ट्रेवल में इंसान ख़रीदता ही ख़रीदता है और ये एक बहुत ही फेमस ब्रांड है। तो हर घर में यूज़ होने वाले प्रोडक्ट्स हैं ये, तो निसंदेह। और ये देखिए कंज्यूमर ड्यूरेबल से रिलेटेड कंपनी हाउस है पिरामल दिलीप, 1968 से काम कर रही है, दो रुपये पर शेयर के हिसाब से डिविडेंड पे करती है और अपनी इंडस्ट्री में ये फोर्थ नंबर पे है। Top segments luggage, furniture others. VIP Industries Limited is engaged in the business of manufacturing of language bags, luggage bags. The company is also engaged in the manufacturing of molded furniture. The products range of the company includes molded luggage from high density polyethylene, soft luggage from nylon polyester, and including briefcase, suitcase, handbags, carry bags, and vanity cases. The company owns brands like Delsey, Alpha, Footloose, Cult. तो डिटेल्स में ज़्यादा हम नहीं जाएंगे, आप भी चाहें तो वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं और आप ज़रूर आपके घर में भी ये प्रोडक्ट होगा। और वर्तमान समय में VIP industries good quality company है, फेयर वैल्यूएशन पे है और फाइनेंशियल ट्रेड फ्लैट है, ऑब्वियसली फ्लैट रहेंगे, इसके रिजल्ट्स इस प्रकार से आए हैं। अब हम आ गए हैं रिटर्न्स पे। अब रिटर्न पे देखिए क्या होता है कि ऐसी कंपनियां आपको कुछ वर्षों में, मतलब अभी तो ये जो आने वाला समय है, मुझे लगता है कि ये जो 10 सालों में इसने रिटर्न दिया है उससे अच्छा ये 5 सालों में रिटर्न भी दे सकती है। ऐसे माइंडसेट से हमें काम करना होगा और निवेश करना होगा बड़े फोकस होके अच्छी गुड क्वालिटी कंपनीज में। तो 10 सालों में इसने दिया 5,877% का रिटर्न। तो 5,870% का रिटर्न, मैं एक बात और बता दूं आपको कि अगर आपने 2 लाख रुपए लगाए होते 10 साल पहले इस स्टॉक में तो आप करोड़ों रुपए से ज़्यादा हो गए होते। कैलकुलेटर कर लेके आप कैलकुलेट कर लीजिएगा।
पाँच सालों में तीन सौ सैंतालीस परसेंट के रिटर्न है, चार सालों में तीन सौ पचपन परसेंट के रिटर्न है, तीन सालों में देखिए फिर भी तीन सौ ग्यारह परसेंट के ज़बरदस्त रिटर्न, दो सालों में एक सौ तैंतालीस परसेंट के रिटर्न है, एक साल में इक्कीस परसेंट के रिटर्न है। कौन देता भैया, बहुत ही मुश्किल से म्यूचुअल फंड्स में भी इक्कीस परसेंट मिल पाते हैं, अगर अच्छा फंड मैनेजर हुआ, अच्छा म्यूचुअल फंड हुआ तो। और ये साल तो, पिछला साल तो म्यूचुअल फंड्स के लिए बहुत ही बुरा रहा। ईयर टिल डेट में नाइन परसेंट की लॉस है, नेगेटिव में है। और सिक्स मंथ में again eight point four seven percent की अपसाइड है और थ्री मंथ्स में अगेन नेगेटिव में है six point eight zero. One month में five point nine zero percent की अपसाइड, वन वीक में लॉस है, वन डे में भी one point one zero percent का नेगेटिव रिटर्न है। अब शेयर होल्डिंग पैटर्न में हम लोग चलते हैं। देखिए यहाँ पे होल्डिंग है 53.46 की, एक ज़बरदस्त होल्डिंग है और एक भी शेयर इनका गिरवी नहीं है। म्यूचुअल फंड्स के तेरह स्कीम्स ने पैसे लगा रखे हैं और एफ I I है एक सौ नौ। अब फॉरेन जो इन्वेस्टमेंट होता है, बड़े स्मार्ट होते हैं वो, अच्छी अच्छी कंपनियों में पैसा लगा के रखते हैं और कमाते हैं। और यहाँ पे देखिए हमारे भारत के जो कहलाते हैं वॉरेन बफेट, राकेश झुनझुनवाला साहब की भी इसमें ज़बरदस्त होल्डिंग है 3.69% की। ये मैं नहीं बता रहा अपनी तरफ से, ये आपको यहाँ पे डेटा में उपलब्ध है, वो दिखा रहा हूँ। और इंडिविजुअल्स हैं इन्वेस्टर्स, हम जैसे आप खुदरा ग्राहक 21.4 परसेंट, इक्कीस परसेंट के आसपास <clears throat> सॉरी। और म्यूचुअल फंड्स की स्कीम ने यहाँ पे इंक्रीज़ की हुई है अपनी होल्डिंग, अदर डी आईज ने भी इंक्रीज़ की हुई है। फ्रेंड्स, मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा कि एक शॉर्ट में वीडियो बना रहा हूँ। ये बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है और एक दो क्वार्टर के रिजल्ट ख़राब आने से या आ, एक साल के नेगेटिव रिटर्न आने से ऐसा आप ना समझिए कंपनी टूट गई, ख़राब हो गई। अभी भी ज़बरदस्त इस कंपनी में जान है, इसके प्रोडक्ट में जान है और इसके प्रोडक्ट कभी ख़त्म होने वाले नहीं हैं। हर घर में डिमांडेबल है। तो आप चाहें तो अपने पोर्टफोलियो में इसको जगह दीजिए अगर आपने नहीं लिया हुआ है, लेकिन हाँ लंबे समय के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि आपको मैंने दस सालों के रिटर्न दिखा दिए हैं कि कितने <laughs> आप अगर दो लाख भी डाले होते तो करोड़पति हो गए होते। तो आने वाले समय में करोड़ रुपए, देखिए बीस साल बाद अगर आप करोड़पति बन भी गए तो भी उसके बहुत ज़्यादा वैल्यू नहीं रहेगी। आज से पंद्रह बीस साल पहले लाख रुपए बहुत बड़ी अमाउंट होती थी, आज कल लाख रुपए अमाउंट की है, ऐसी नहीं वैल्यू नहीं है, है, लेकिन एक कहने की बात है जनरली कि जिस प्रकार से महंगाई है उस हिसाब से बहुत ही कम वैल्यूएशन हो गई है। तो आपको अरबपति बनना है, तो अरबपति बनना है तो आपको अच्छे स्टॉक्स चूज़ करने होंगे फ्रेंड्स। तो मैं ज़्यादा आपको लेक्चर नहीं दूंगा, बस वीडियो को यहीं वाइंड अप करता हूँ कि अच्छी कंपनी के अच्छे स्टॉक्स चुनिए लॉन्ग टर्म व्यू से, और बने रहिए हमारे साथ। एक डिस्क्लेमर भी देना चाहूँगा कि कोई भी स्टॉक खरीदने या बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर मशवरा कर लें। Thanks for watching this video.